Hey what's up guys, welcome back to my another game play video. तो गाइस आज इस वाले वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं हमारे एन्चेंटिंग टेबल के बारे में कि कैसे हम लोग अपने टूल्स को एन्चेंट कर सकते हैं। और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे मैंने अपने घर में थोड़े से चेंजेस किए हैं, मैंने थोड़ा सा घर एक्सटेंड किया है अपना यहाँ पे, और क्योंकि मुझे एन्चेंटिंग टेबल लगाने के लिए थोड़ा सा सेटअप चाहिए था, तो अभी मैंने यहाँ ऊपर की तरफ बेडरूम बना दिया और नीचे का ये हॉल अभी तक खाली पड़ा हुआ है और यहाँ से यूँ मैं नीचे जा सकता हूँ। और यहाँ एज वेल एज यूजुअल जैसे होता है वैसे ही है। और आई थिंक ये मेरे ख्याल से बाहर निकल चुकी है, ये बी घर के अंदर घुस गई थी इस डोर से और निकल ही नहीं रही थी। तो अभी क्या है कि हमें यहाँ से इस जगह, इस वाले रूम में मैं एन्चेंटिंग टेबल लगाने वाला हूँ, तो यहीं पे हम लोग टूल्स हमारे एन्चेंट किया करेंगे। और अभी उसके लिए मुझे सबसे पहले बहुत सारी चीज़ों की यहाँ पे रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है, जैसे कि, अ, मुझे बुक्स चाहिए, बुक से पहले मेरे को पेपर चाहिए, और पेपर्स के साथ में मेरे को कुछ बुक्स चाहिए होंगी। बुक्स के बाद में मैं कुछ बुक शेल्फ बनाऊंगा, और बुक शेल्फ के बाद में मैं एक एन्चेंटमेंट रूम तैयार करूंगा, फिर वहाँ से एन्चेंटिंग टेबल बनाएंगे। और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो अभी लास्ट वाले एपिसोड के अंदर हम लोगों ने ये जो बनाया है काउ फार्म, ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। और बुक बनाने के लिए हमें लेदर चाहिए होता है, जो कि हम लोग सारा का सारा यहीं से लेने वाले हैं। तो अभी ये काम करते हैं, रात हो रही है, तो पहले ना मैं फटाफट से जाके एक बार सो जाता हूँ और उसके बाद में आगे शुरू करेंगे। अरे ऊपर जाना घर में। तो ऑलराइट गाइस, मॉर्निंग हो चुकी है यहाँ पे, तो चलते हैं फटाफट से, देखते हैं हमें क्या क्या आइटम चाहिए यहाँ पे। तो फटाफट से चलता हूँ मैं हम मेरे, आ, मेरे वर्कशॉप के ऊपर नीचे, जो कि मैंने यहाँ पे बनाई हुई है, जिसको मैंने थोड़ा सा एक्सटेंड भी किया है। सो, अभी सबसे पहले हम लोगों को बुक शेल्फ बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होती है बुक्स, और बुक्स बनाने के लिए चाहिए होता है पेपर। तो पेपर यहाँ पे बनता है हमारा शुगर केन से, तो हमें बहुत सारी शुगर केन चाहिए। तो मेरे पास भी यहाँ पे इतना इनफ शुगर केन नहीं है कि मैं बहुत सारी बुक्स यहाँ पे बना पाऊँ। तो अभी एक काम करते हैं, तो मतलब बहुत ज़्यादा पेपर ना बना पाऊँ, तो मैंने यहाँ पे सामने की तरफ बहुत सारा शुगर केन यहाँ पे लगाया हुआ है। तो फटाफट से मैं इसको कलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद देखते हैं कि हमें कितना पेपर यहाँ पे मिलता है। और इतना गिर रहा है कुछ भी छोड़ना नहीं है, फटाफट से इसको कलेक्ट करते हैं। तो ऑलरेडी गाइस यहाँ पे मैंने टू एंड हाफ स्टैक जो है वो पेपर शुगर केन का ले लिया है, और अभी मैं उससे बनाऊंगा पेपर्स, और पेपर्स के बाद में हम लोग कुछ बनाएंगे बुक्स। तो फटाफट से मैं यहाँ पे पेपर्स बना लेता हूँ और देखते हैं जितने भी पेपर्स बनेंगे मैं सारे के सारे पेपर्स बना लूँगा यहाँ पे। तो लेट्स सी, पेपर बनाने के लिए मेरे को लिखना पड़ेगा पेपर, और कितने बनेंगे मुझे मालूम नहीं है। 54 बन रहे हैं यहाँ पे। ओ बहुत सारे पेपर्स बन गए यहाँ पे, ग्रेट। तो अभी मैं इनको साइड में रख देता हूँ और अब मुझे इसके बाद में बनानी है बुक। तो बुक की रेसिपी देख लेते हैं यहाँ पे क्या रहने वाली है। बुक की रेसिपी यहाँ पे रहने वाली है पेपर एंड लेदर। तो अभी मेरे पास में जो लेदर है वो सारा का सारा मिलता है काऊ से, और काऊ फार्म मेरा ऑलरेडी यहाँ पे बना हुआ है। तो फटाफट से चलते हैं और देखते हैं यहाँ पे मेरे को अभी करंटली कितना पेपर मिलता है। और उससे पहले काम करेंगे, इनको ना थोड़ा सा फीड भी कर देंगे कि जो मैं लेदर यूज़ करने वाला हूँ वो हम बाद में भी यूज़ कर पाएँ, मतलब हमें बाद में और ज़रूरत पड़ेगी तो मैं वो भी ले सकूँ। तो फटाफट से मैं पहले थोड़ा फूड खा लूँ और लेट्स गो, इसको हम गेट को करते हैं बंद, ना तो मॉब्स अंदर चले जाते हैं। ओके अभी यहाँ से मैं चलता हूँ यहाँ पे और यहाँ से मेरे को जाना पड़ेगा ऊपर। ओके ऊपर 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 ऊपर, ग्रेट। अरे नीचे गिर गया, सॉरी, ऊपर ये। तो यहाँ पे इनको हम फटाफट से फूड दे देते हैं थोड़ा थोड़ा सा ये। ओके लेट्स गो गाइस, नीचे चलते हैं वापस और हमेशा गिर के ही आते हैं। और यहाँ पे हमारे पास में ऑलरेडी बड़ी काउस तो नहीं है, आई थिंक एक दो हैं। तो वो अभी इन बड़ी काउस को हम लोग यहाँ पे मारते हैं और इन बड़ी काउस को मारने के लिए हमें सिर्फ कुछ नहीं करना, यहाँ से लावा चलाना है तो ये मर जाएंगी। ओके आई थिंक सभी बड़ी काउस मर चुकी हैं, ये छोटी छोटी रह गई हैं, इनको हम ये खिला देते हैं अगर खिला सकते हैं तो। ओके मैंने पूरा पूरा यहाँ पे ख़त्म कर दिया ये। और देखते हैं मेरे पास कितना लेदर है यहाँ पे, 21 लेदर मेरे पास में यहाँ पे है और मुझे बहुत सारा लेदर चाहिए गाइस। तो काउस आती रहेंगी और यहाँ पे लेदर हमको मिलता रहेगा। तो अभी मैं यहाँ चलता हूँ और आई थिंक मेरे पास लेदर अंदर भी पड़ा हुआ था क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं आया था तो लेदर मैं लेकर के आया था और ऐसे मैंने लेदर के कपड़े भी तो बना लिए ना, तो थोड़ा लेदर मेरा वहाँ भी ख़त्म हो गया। एनीवेज कुछ नहीं होता। तो अभी यहाँ पे मेरे को बनाना है कुछ बुक्स और बुक बनाने के लिए मेरे को पास में सब कुछ है। तो देखते हैं मैं कितनी बुक्स बना पाता हूँ यहाँ पे, 28। तो मैं यहाँ पे 28 बुक्स यहाँ पे बना पाया हूँ और अब मेरे को बनानी पड़ेगी बुक शेल्फ। बुक शेल्फ तो 1 2 3 4 5 6 भी बन जाएगी आई थिंक. ओके 6, मैंने टोटल 16 बुक शेल्फ यहाँ पे बना ली हैं। ओके तो अभी आपको एक मैं ट्रिप, टिप देता हूँ छोटी सी। आप लोग ना अपने साथ में थोड़ी सी डर्ट कैरी कीजिए और विथ शॉवल अगर आपके पास में है तो। मैं देख लेता हूँ मेरे पास में डर्ट है या नहीं है। ओके मेरे पास में डर्ट है। तो ट्रिक ये है एक्चुअली आप डायरेक्ट अगर यहाँ पे आप ये लगाओगे बुक शेल्फ और बाद में वो आपको पसंद नहीं आई तो फिर ये एरिया ख़राब हो जाएगा, मतलब आपकी बुक शेल्फ जो है वो डैमेज हो जाएगी और अब आपको उसके बाद में दोबारा से बुक शेल्फ बनानी पड़ेगी जिसके लिए बहुत सारा लेदर एंड पेपर लगने वाला है। ठीक है, तो अभी जैसे मैं मेरा यहाँ पे मैं रूम से यहाँ से अंदर एंटर किया हूँ और एंटर करने के बाद में आ, मैं यहाँ पे बनाना चाहता हूँ मेरा एन्चेंटिंग रूम। तो सबसे पहले हमें करना क्या होता है यहाँ पे कि आपको ना पहले लोकेशन डिसाइड कर लेनी है। जो हाईएस्ट लेवल होता है हमारा एन्चेंटिंग टेबल के लिए, उसके लिए हमको 15 आ, हमें बुक शेल्फ चाहिए होती हैं। तो आप इसको लगाओगे कैसे? तो जैसे मैं लगाऊंगा 1 2 3 4 5 6, ठीक है, उसके बाद में 7 8 9 10 11 12, ठीक है, 13 14 एंड 15 15।
हाँ ओके नाइस। अच्छा मैं इधर से आया हूँ, ठीक है नाइस। तो 15 में ऐसे लगाने वाला हूँ इसको, तो फिफ्टीन ये यूँ हो जाएगी। और सिमेट्री देने के लिए ना एक हम यहाँ पे भी लगा देंगे अगर मेरे पास बचती है तो। सिक्सटीन है मेरे पास, तो लुक थोड़ा सा देखने में सिमिलर सिमिलर सा लगेगा। तो इस तरह से मैं लगाने वाला हूँ। तो अभी मैं इसको फटाफट तोड़ता हूँ और ये इसी फॉर्मेट में लगाने वाला हूँ यहाँ पे मैं बुक शेल्फ को। तो अभी one two three four five six, तो मैंने कुछ इस तरह से यहाँ पे बना लिया और देखने में ठीक सा लग रहा है। अभी मुझे यहाँ पे लाइट की ज़रूरत है और लाइट्स के साथ साथ मेरे को यहाँ पर लगाना पड़ेगा कुछ एन्चेंटिंग टेबल, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। और एन्चेंटिंग टेबल बनाने के लिए मेरे को आ, क्या क्या चाहिए मैं वो देख लेता हूँ। ओके, उसके लिए मेरे को एक बुक चाहिए जो कि मेरे पास एक ही बची हुई है, और दो डायमंड चाहिए और साथ में कुछ ऑब्सीडियन चाहिए चार। तो अभी मेरे पास में यहाँ पे एक बुक है ऑलरेडी, ठीक है, और मेरे को कुछ चाहिए ऑब्सीडियन, तो ऑब्सीडियन नेदर वाले आइटम से पड़ी हुई है, और दो चाहिए थे डायमंड, तो दो डायमंड मैंने ले लिए। तो अभी अब एक काम करते हैं कि अभी इसको यहाँ से हम लोग एन्चेंटिंग टेबल बना लेते हैं एक, ये परफेक्ट, ठीक है। तो एन्चेंटिंग टेबल लगाने के लिए मेरे को यहाँ पे आकर के कुछ इस तरह से यहाँ पे एन्चेंटिंग टेबल लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो अब आप ये देख रहे होगे कि ये उड़ उड़ के कुछ नोट्स इसके अंदर आ रहे हैं यहाँ से। तो इसको यहाँ पे एन्चेंटिंग टेबल को एनर्जी मिल रही है, पावर मिल रही है इन बुक्स के थ्रू, और ये हमें एन्चेंट करने में हेल्प करेगा। तो अभी मैं पहले थोड़ी लाइट कर देता हूँ रूम में, तो एक टॉर्च मैं यहाँ रख देता हूँ और एक टॉर्च आई थिंक मैं यहाँ हैंग कर देता हूँ। यस राइट, तो आई थिंक इतनी रोशनी ठीक है। और इसको थोड़ा सा डेकोर और करने के लिए मैं कर सकता हूँ थोड़ा सा रेड कारपेट, जो कि मैं इसके चारों तरफ लगा सकता हूँ। बाद में देख लेंगे इसको कैसे करना है। अभी चार ही पीस बचे हैं तो ज़्यादा नहीं कर पाऊँगा। तो ऑलराइट गाइस, अब टाइम आ चुका है यहाँ पे अब आर्मर को अपग्रेड करने का, टूल्स हमारे सब कुछ अपग्रेड करने का। तो अभी उसके लिए हमको करना क्या पड़ेगा, ओके अभी आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे कितने सारे नोट्स जो हैं उड़ उड़ करके ये इस एन्चेंटिंग टेबल के अंदर आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी हमको करना क्या है कि यहाँ पे हमें एन्चेंटमेंट टेबल पे क्लिक करना है और आर्मर जो है उसको उठा करके हमें वहाँ पे रख देना है। जैसे मैं अभी पहले हेलमेट को लेता हूँ और देखते हैं इसके ऊपर मेरे को क्या मिलता है। इसको मेरे में मेरे को प्रोटेक्शन टू मिल रहा है अभी फ़िलहाल, ठीक है। तो ये बाद में और अपग्रेड भी हो सकता है, तो देख रहे थे किसी में कुछ अच्छा मिल रहा है तो अभी उठा लेंगे ना, तो हम इन सबको पे करेंगे। वन मोर थिंग, जैसे कि आपको मैं दिखाता हूँ कि जैसे सिक्सटीन लिखा हुआ है, अगर मैं हाईएस्ट लेवल पे जा रहा हूँ तो आ, ये जैसे मैंने सिक्सटीन लिखा हुआ है तो ये सिक्सटीन जो है मेरे इसमें से लेस हो जाएगा, जो कि मेरा अभी एक्टिव जो मेरा एक्सपी है उसमें से। तो आपको यहाँ पे एक्सपी भी बहुत सारा गेन करना पड़ेगा ऑटोमेटिक। तो मेरे को यहाँ पे बहुत सारे टूल्स करने हैं, तो मैं अभी यहाँ पे इसको क्रिएटिव के ऊपर करने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी मैं इसको क्रिएटिव मोड पे ले जाता हूँ गेम को और एक एक करके आर्मर को अपग्रेड करता हूँ।
तो ठीक है, अभी मैं सबसे पहले करता हूँ मेरे यहाँ पे हेलमेट को, लेट्स गो। और अभी हेलमेट के लिए मेरे को यहाँ पे मिल रहा है प्रोटेक्शन टू, ठीक है। तो अभी मैं प्रोटेक्शन टू के लिए यहाँ पे लैपिस रखता हूँ और प्रोटेक्शन टू यहाँ से मैं एक ले लेता हूँ, ठीक है। तो अभी इसके ऊपर प्रोटेक्शन टू लग चुका है। अब देखते हैं इसके ऊपर क्या ये दोबारा भी लग सकता है क्या? नहीं, देखो गाइस इसके ऊपर नहीं लग सकता, इसको हम बाद में किसी के साथ में मर्ज कर सकते हैं। तो अभी प्रोटेक्शन टू के साथ साथ में मेरे को यहाँ पर मिला है अनब्रेकिंग भी मेरे को मिला हुआ है, ठीक है गाइस। तो देखो क्या मेरा करेक्टर अब बहुत ही ज़्यादा चमचमा रहा है यहाँ पे मस्त तरीके से। तो गाइस अभी अब हमें करना क्या है कि अभी सबसे पहले ना हम अपने टूल्स को भी कर लेते हैं। तो मैं डायमंड पिकेक्स को डालता हूँ यहाँ पे और देखते हैं इसमें मेरे को क्या मिल रहा है, अनब्रेकिंग मिल रहा है यहाँ पे। तो मैं एक अनब्रेकिंग ले लेता हूँ यहाँ से। ओके, मिला, सॉरी अनब्रेकिंग ले लिया मैंने यहाँ से, ग्रेट। डायमंड पिकेक्स के लिए मेरे को ये दे रहे हैं एफिशिएंसी थ्री, पहले एफिशिएंसी टू मिल रहा था, अब मेरे को एफिशिएंसी थ्री मिल रहा है, तो सुपर है। तो मैं ये ले लेता हूँ यहाँ से, सुपर, ठीक है। और ओके, अभी डायमंड स्वॉर्ड बची हुई है, तो डायमंड स्वॉर्ड के लिए मेरे को यहाँ पे मिल रहा है लूटिंग वन, स्माइट वन मिल रही है, शार्पनेस मिल रही है। ओके, मेरे को इसमें क्या क्या मिला है? अनब्रेकिंग और एफिशिएंसी थ्री मिल रहा है। तो शार्पनेस मिली है, स्माइट वन मिला है, लूटिंग वन मिला है। अगर ये लूटिंग थ्री होता तो मैं डेफिनेटली लेता, बट मैं अभी नहीं ले रहा हूँ इसको। डायमंड शॉवल को देखते हैं क्या मिल रहा है। यहाँ पे अनब्रेकिंग मिल रहा है, अनब्रेकिंग एफिशिएंसी वन मिल रहा है। तो आई थिंक मेरे को ये दोनों ही चाहिए, बट देखते हैं मुझे इसमें दोनों में ले पाऊंगा नहीं ले पाऊंगा, मुझे नहीं मालूम। मुझे इसको बुक्स के साथ में मर्ज करना पड़ेगा तो मैं इसको मर्ज कर पाऊंगा, ठीक है, क्योंकि अब मैं इस पर यहाँ से दोबारा नहीं लगा सकता। तो एक चीज़ और गाइस आपको मैं बताना चाहूँगा कि एक एनविल होता है, जैसे मैं अभी आपको क्रिएटिव से लेकर के दिखाता हूँ एनविल। आई थिंक मेरा एनविल नीचे पड़ा हुआ है, बट मैं यहाँ से अभी ले लेता हूँ इसको। मैं यहाँ अभी रखता हूँ कुछ कॉर्नर पे, मेरा डोर कहाँ है ये, तो अभी मैं इसको यहाँ रखता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है। देखो एनविल का मैं आपको यूज़ दिखाता हूँ कि एनविल का यूज़ एक्चुअल में होता क्या है। तो एनविल में आपने करना क्या, जैसे ये जो बुक्स है ना, आप इसको मर्ज कर सकते हो किसी भी चीज़ से। जैसे ये डायमंड है, इसके ऊपर मेरे को स्वॉर्ड के ऊपर मेरे को लगाना था नॉक बैक, तो मैं इसको यहाँ पे ऐसे रखूंगा और ये नॉक बैक यहाँ पे इसके अंदर ऐड हो जाएगा, है ना। और स्माइट टू है, शार्पनेस वन है, शार्पनेस टू भी है। तो मैं जैसे मैंने एक बार इसमें नॉक बैक लगा दिया, मुझे ये नॉक बैक लग गया। नॉक बैक के बाद में अगर मेरे को लगाना है इसको पावर एंड स्माइट टू, तो इसको मैं ऐसे रखूंगा और ये भी लग जाएगा। तो इस तरह से मैं इसको यहाँ पे लगा सकता हूँ। अभी मेरे पास शार्पनेस टू है, शार्पनेस वन है, दो पड़े हुए हैं। तो आ, मैं क्या कर सकता हूँ, मेरी जो ये है डायमंड पिक, इसके ऊपर मैं शार्पनेस टू लगा सकता हूँ और ये मैंने लगा लिया, है ना। तो इस तरह से आप लोग इसके ऊपर कर सकते हो। अब देखते हैं जिस पे शार्पनेस टू लगा हो क्या उस पर शार्पनेस वन लगा सकते हैं? बिल्कुल लगा सकते हैं, और बट ये काउंट शार्पनेस टू में ही होगा, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है लगाने की। तो इस तरह से आप यहाँ पे कर सकते हैं। काम करते हो, मेरी फॉर्चून वन है तो इसके ऊपर आ, मैं नहीं लगाना चाहूँगा, बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहूँगा। तो इस तरह से आप आर्मर को यहाँ पे अपग्रेड कर सकते हो। गाइस मॉब्स को शायद पता लग गया कि मेरे हाथ में, ओके स्केलेटन, स्केलेटन गाइस मैं स्केलेटन के पास में जाता हूँ। बट वाह देखो कितनी दूर तक जा रहा है, पीछे तक, नॉक बैक से। बट ओके आजा आजा आजा, वन, बहुत पीछे तक जा रही है और दो ही हिट में मिल चुकी है। और मेरे को यहाँ पे से दो स्प्रिंग मिली है। अरे क्यों मार रहा है, रुक जा। गाइस ये देखो दो तीन, मरा तो तीन बारी में ये मॉब। इसको देखते हैं हम लोग ज़ॉम्बी को, वन टू एंड थ्री, ये भी तीन बारी में ही मरा है। ओके स्पाइडर अगेन वन, दो बारी में मरी। वो ये, ये दिख क्यों नहीं रही, ये जादू टोना करके आई है क्या? तो गाइस इस वाले वीडियो के अंदर इतना ही। होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे आप एन्चेंटिंग टेबल बना सकते हो, बुक शेल्फ लगा सकते हो यहाँ पे, और कैसे आप लोग अपने आर्मर और टूल्स को अपग्रेड करते हो। तो फटाफट से चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करो और मिलते हैं बहुत जल्दी एक नए वीडियो के अंदर। So guys bye bye, take care.